आपके अपने ड्राइंग टीचर सुरज चनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है आज बहुत ही आसान सा ड्राइंग हम देखने वाले हैं गोट का बकरी का वो भी हम बनाने वाले हैं दो नंबर और तीन नंबर की मदद से ध्यान से देखिएगा कागस पर कुछ इस तरह से दो नंबर हमने निकाल दिये अब दो नंबर की बिल्कुल नीचे ही हमें तीन नंबर निकालने हैं कुछ इस तरह से देखिएगा दो नमबर की जो नीचे की डंडी है वो तीन नमबर की उपर वाली डंडी बन जाएगी देखिए कुछ इस तरह से दो नमबर और तीन नमबर हमने निकाल दिये अब दो नमबर के उपर वाली हिस्से से हम हमारी बकरी के सिंग बनाएंगे बिलकुल आसानी से, देखिए कितने आसानी से बन गए उसके सिंग, यहाँ पर उसके हम लंबे से कान बनाएंगे देखिए बहुत ही महत्वपुरुन ये प्रानी है, बकरी, देखिए इस तरह से तिन नंबर की जो ये डंडी है, इसे को आगे बढ़ाएंगे तो उसकी गरदन बन जाएगी यहाँ से उसका हम चेहरा बनाएंगे मूँ बनाएंगे कितने आसानी से बहुत ही सिंपल सा है तरीका है आपके लिए आपके ड्राइंग टीचर सुरज ने बनाया है बड़ी ही मेहध से आप भी जरूर निकाल के देखीगा इस तरह से थोड़ी से दाड़ी भी कुछ बकरियों को होती है देखिए यहाँ पर उसके हम आखे बनाएंगे बहुत ही सिंपल सा ड्राइंग है जब आप इसे निकाल कर देखने लगेंगे तो आपको पता चलेगा दो नमबर और तिन नमबर बस बिल्कुल आपको इस तरह से बनाने है देखिए उसके उदर वाला सिंप भी हम बनाएंगे पहले वाले सिंप को डबल लाइन करके चाहे तो पहले आप पेंसिल से बेज ड्राइंग को बना सकते है सिंपो पर कुछ लाइन्स भी होती है इस तरह से कुछ सिल्वटे होती है सिंपो पर देखिए कितने आसानी से आप देखिएगा तिन नमबर का जो नेचे वाला हिस्सा है उसे में से हम हमारी बकरी के मुड़े होए पैर बनाएंगे जब वो बकरी जलांग लगाती है इस पत्थर से उस पत्थर पर या कही पर भी तो उसके पैर आगे के हमें गुलाकार दिखते है पर होते नहीं है इस तरह हमने बनाए है देखिए इस तरह से उसका हम पीछे का पैर बनाएंगे यहाँ पे रह भी आप निकाल सकते है देखिए रह की मदद से उसका पीछे का पैर बन गया मिल्कुल आराम से कोई भी जल्दबाजी ना करते हुए कोई भी ड्रोइंग हमें बनाना चाहिए तब भी वो अच्छा दिखता है देखिए इस तरह से बकरी का जो शरीर है वो बन गया उसकी पूझ भी बहुत ही आसान है देखिए उसकी पूझ बन गई अब यहाँ पे उसके हम थन बनाएंगे देखिए कितने आसानी से बकरी का दूध बहुत ही पोश्टिक होता है बड़े बड़े ब्रैंडs बकरी के दूद को भी परमोट कर रहे है अपने सहत के लिए बहुत ही अच्छा यह दूद होता है बकरी का देखे इस तरह से उसके पैर उसके खुर हम बना सकते हैं उस सेड़ वाले पैर भी पहले वाले पैरों को डबल लेन करके बनाएंगे उसके गले में कुछ घुमरों गरा बनाएंगे नीचे कुछ पत्थर गरा कितने आसानी से दो नमबर और तीन नमबर के इस्तिमाल से हमने बकरी का गोट का ड्रोइंग बना दिया सुन्दर तरीके से इसे कलर कीजिएगा जरूर से बनाईएगा अगर आप नए हैं तो हमारे ड्रोइंग टीचर सुरज चनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा इस ड्रोइंग को जरूर शेर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ ठैंक्स पर वाचिंग जल्दी ही फिर से मिलते हैं